अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे chicken seekh kabab with delicious gravy. बहुत ही टेस्टी आपके कबाब भी बनेंगे और ग्रेवी भी लाजवाब होगी। तो चलिए देख लेते हैं इसको हम कैसे बनाएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी निकाह फॉरएवर डॉट कॉम के बारे में। कहीं अच्छे रिश्ते ही नहीं मिलते हैं, ना जाने कितनी बार ये सुना है हम लोगों ने, बट अब अल्हम्दुलिल्लाह से Nikah forever dot com is here to help you. Nikah forever में आप अपनी पसंद का रिश्ता ढूंढ सकते हैं। यहाँ पर आपको कम्प्लीटली प्राइवेसी मिलती है, मतलब आपकी इन्फॉर्मेशन आपकी मर्ज़ी के बगैर कोई नहीं देख सकता। और यहाँ पर 100% वेरीफाइड और ऑथेंटिक प्रोफाइल्स रहती हैं और निकाह फॉरएवर की टीम आपकी हमेशा हेल्प के लिए तैयार रहती है। इसलिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर आप क्लिक करें और वहां जाकर आप रजिस्टर कर सकते हैं निकाह फॉरएवर डॉट कॉम पर। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं chicken seekh kabab with gravy. सबसे पहले हमें आधा किलोग्राम boneless chicken चाहिए। चिकन को अच्छी तरह से वॉश करने के बाद 5-7 मिनट के लिए एक छन्नी पर रख देंगे, जिससे कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। अब हमें इसमें कुछ पाउडर्ड मसाले ऐड करने हैं, जिसमें कि हम डालेंगे 1 टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक, और 1 टीस्पून डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून डालेंगे धनिया का पाउडर और आधा टीस्पून डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और 1 टीस्पून डालेंगे कुटा हुआ धनिया। और इसी के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, 1 टीस्पून लहसुन का पेस्ट और 1 टीस्पून अदरक का पेस्ट डालेंगे। अब ये एक प्याज है, ये स्मॉल साइज़ की प्याज है, ये हमें इसमें रफली चॉप करके डाल देनी है। तो प्याज को हम रफली चॉप कर लेंगे और इसमें डाल देंगे। और अब इसमें 1 मुट्ठी हरा धनिया डालेंगे और साथ में आधा मुट्ठी पुदीना डालेंगे साथ। अब हम इसमें 3 से 4 हरी मिर्च डाल लेंगे या फिर आप टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च डाल सकते हैं। और साथ में डालेंगे नींबू का रस, तो ये आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे। अब हम इसमें 2 टेबल स्पून के करीब बेसन डालेंगे। बेसन को हल्का सा तवे के ऊपर रोस्ट कर लेंगे। और अब ये मैं डाल रही हूँ इसमें एक ब्रेड, जिसको हम पानी में डुबो कर डालेंगे। ब्रेड डालने से बाइंडिंग अच्छी आती है कबाबों में, लेकिन अगर आपके पास ब्रेड नहीं है तो फिर आप 3 से 4 टेबल स्पून बेसन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ब्रेड को पानी में डालेगा और इस तरह से अच्छी तरह से निचोड़ दीजिएगा, जितना भी इसमें पानी है वो निकल जाना चाहिए। और अब इसको हम इस तरह से इसमें डाल देंगे। क्योंकि ये बड़ी ब्रेड है, मैंने एक यूज़ की है, अगर आप छोटी यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप 2 ब्रेड यूज़ कर सकते हैं। और अब हमें इसको ग्राइंड कर लेना है। मैंने यहाँ पर फूड प्रोसेसर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा जो मिक्सचर है ये ग्राइंड हो चुका है और सीख कबाबों के लिए हमारा एक मिक्सचर रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम इसको सीख कबाब का शेप दे देते हैं। मैं यहाँ पर इसको सीख कबाब का शेप दे रही हूँ, आप चाहें तो जो कोफ्ते टाइप बॉल का शेप है वो भी इसको दे सकते हैं।
अब हाथों पर थोड़ा सा तेल या फिर पानी अप्लाई करके इसको हम seekh kaba का शेप दे देंगे। जितना हमारा मिक्सचर है इसमें हमारे अराउंड 15 से 16 seekh kaba बनकर तैयार हो जाएंगे। यहाँ पर मैं इस तरह से स्क्यूअर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास स्क्यूअर नहीं है तो आप पेंसिल वगैरह का यूज़ करके भी इसको seekh kaba का शेप दे सकते हैं। और इस तरह से यहाँ पर मैंने सभी मिक्सचर के seekh kaba बनाकर तैयार कर लिए हैं। इस पॉइंट पर आप चाहें तो इनको फ्रीज़ भी कर सकते हैं, किसी भी ज़िप लॉक बैग वगैरह में रखकर 15 से 20 दिन आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसको डायरेक्टली फ्राई करके ऐसे ही एज आ स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं। तो अभी हमारे seekh kaba रेडी हो गए हैं। तो चलिए अब इन कबाबों के लिए हमें एक ग्रेवी तैयार कर लेनी है। ग्रेवी बनाने के लिए हमें एक मसाला तैयार कर लेना है। तो एक बोल ले लेंगे, इसमें 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। मैं कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ कर रही हूँ। आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, 1 टीस्पून डालेंगे धनिया का पाउडर, आधा टीस्पून डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और 1 टीस्पून डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, 1 टीस्पून डालेंगे कुटा हुआ साबुत धनिया और 1 टीस्पून अदरक का पेस्ट, 1 टीस्पून डालेंगे लहसुन का पेस्ट। इन दोनों को मैंने थोड़ा सा भर कर लिया है और अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इस तरह से हमारा ये ग्रेवी का मसाला तैयार है। इसको मिला देंगे और अभी रख देते हैं इसको एक साइड में। और अब हम ग्रेवी के लिए मसाला बना लेते हैं। एक पैन में 1/3 कप के करीब तेल को गर्म कर लेंगे और इसमें 1 कप यानी कि 2 मीडियम साइज़ की प्याज को फाइन चॉप करके डाल देंगे। प्याज को हमें हल्का सा सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा इसका रंग नहीं बदलेंगे। और अब हमने जो मसाला तैयार किया है वो हमें इसमें डाल देना है और इस मसालों को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे, 2 से 3 मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि जो भी कच्चे मसालों की स्मेल है या फिर अदरक लहसुन वगैरह की स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। और जब हमारा मसाला भुन जाएगा हमें डालना है इसमें टमाटर। तो ये 2 टमाटर हैं जो कि हैं 1 कप। इसको मिक्सी में डालकर मैंने एक पेस्ट बना लिया है। पीसते टाइम मैंने पानी नहीं डाला था क्योंकि टमाटर खुद ही पानी छोड़ देते हैं। जब टमाटर थोड़े भुन जाएंगे हम इसमें 1/4 कप डाल देंगे दही। दही को अच्छी तरह से फेंट कर डालेंगे जिसमें इसमें लम्स वगैरह नहीं रहेंगे। आप चाहें तो दही को स्किप भी कर सकते हैं, एक टमाटर बढ़ा दीजिएगा अगर आप दही नहीं डालना चाहते हैं। और जब दही का पानी ड्राई हो जाएगा इसमें 1 टीस्पून भर के कसूरी मेथी भी डाल देंगे और थोड़ा सा भून लेते हैं इसको जब तक जो तेल है वो सरफेस पर नहीं आने लगता है। और अब हमें इसमें पानी डाल देना है। तो मैं इसमें 1 कप पानी डाल रही हूँ। हम इसमें कबाब बाद में ऐड करेंगे और आज जो मैं इसमें कबाब ऐड कर रही हूँ उनको मैं फ्राई नहीं करूँगी, मैं इसमें डायरेक्ट ही डालूँगी। आप चाहें तो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन बग़ैर फ्राई करे भी जब हम बनाते हैं इसको तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं, यानी कि कबाब टूटते वगैरह नहीं हैं। अब हाई फ्लेम पर ग्रेवी में एक उबाल आने का वेट कर लेंगे। मैंने ढक दिया था जिससे कि उबाल जल्दी आ गई और जब पानी में उबाल आ जाएगी तब हमें इसमें अपने seekh kaba डाल देना है। आप देख रहे हैं मैंने कबाबों को फ्राई नहीं किया, डायरेक्ट मैं ग्रेवी में डाल रही हूँ।
आप चाहें तो फ्राई कर लें, कोई इशू नहीं है, लेकिन बग़ैर फ्राई करे भी डालेंगे तो ये पक जाएंगे और इनका शेप भी नहीं ख़राब होगा। अब इसको ढककर तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाएंगे और जब ये अच्छी तरह से पक जाएंगे, फ़र्म हो जाएगा इनका शेप, तब हमें गैस की फ्लेम को लो करना है और लो फ्लेम पर हम इसको 10 से 12 मिनट के लिए पकाएंगे या फिर जब तक पका लें जब तक आपके जो कबाब हैं वो परफेक्टली कुक नहीं हो जाते हैं। पाँच मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर अभी मैंने इसको पकाया है। अब एक बार इसमें हल्के हल्के से चम्मच लगाकर इसको ऊपर नीचे कर लेंगे और आप देखेंगे पाँच मिनट में ही जो कबाब हैं ये अपना शेप जो है ये रिटेन कर लेंगे। अब इनका शेप ख़राब नहीं होगा। अब हल्के हल्के हाथों से चलाने के बाद मैं इसको दोबारा से ढक दूंगी और लो फ्लेम पर 12 से 15 मिनट के लिए पका लूँगी। और इस तरह से लो फ्लेम पर कबाबों को पकते हुए तकरीबन 12 से 15 मिनट हो गए हैं और हमारे chicken seekh kabab with gravy बनकर तैयार हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये कबाब बनते हैं और ग्रेवी का टेस्ट भी लाजवाब होता है। जो नॉर्मल हम ग्रेवी बनाते हैं उससे थोड़ी डिफरेंट है ये ग्रेवी। आप इस तरह से भी इसको बनाकर देखें, आपके कबाब भी बहुत अच्छे बनेंगे और ग्रेवी का टेस्ट भी आपको बहुत पसंद आएगा। इसकी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी साइड पर ही रहती है तो थोड़ा सा गाढ़ा रखिएगा तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। अब मैं इसमें हरी मिर्च डाल रही हूँ जिसको मैंने बीच से स्लिट किया हुआ है और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त हमारे seekh kabab gravy के साथ बनकर तैयार हैं। तो चलिए अब इनको हम सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी ये ग्रेवी बनकर तैयार होती है और कबाबों का टेस्ट भी लाजवाब है, बहुत अच्छे बने हैं ये। एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें, अपने पसंद के नान से, कुलचे से या फिर सिंपल चपाती रोटी से आप इसको खाएं, बहुत अच्छे लगते हैं। और चलिए सर्व कर लेते हैं इनको। उम्मीद करती हूँ seekh kabab with gravy की आसान सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ट्राई करें, फीडबैक ज़रूर दें और रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।